हेलो दोस्तों, तो आज के आपके Current Affairs शुरू करते हैं। तो आई होप आप इस इनिशिएटिव के बारे में जानते हैं। द एजेंडा इज़ वेरी सिंपल कि जो न्यूज़ है हम उसको वैसा का वैसा ना जाने, रादर उनकी इंटरलिंकेजेस पे ध्यान दें। यहाँ पे हम वही चीज़ करेंगे कि जो आप न्यूज़ सुन रहे हो हम उसको कंज्यूम करने का तरीका ही बदल देंगे कि when you listen about a news आपके दिमाग में क्या थॉट्स आने चाहिए, what should be your way of action, way of thought, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन before I start the video ध्यान देना, आज 16 जून है और कल भी एक वीडियो आया है 15 जून को, तो मेक श्योर कि अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है इस वीडियो को अभी रोक दीजिए, go back watch the previous video then come back, because ये शुरुआत है, इट इज़ बेटर अगर आप सीक्वेंस में बात करें। ठीक है जी, चलिए तो पूरी इंटरलिंकेजेस की बात करेंगे। बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था कि आ, इंडिया का जो हाई कमीशन स्टाफ है पाकिस्तान में, that is like those people have gone missing, right, not everybody, लेकिन कुछ इंडियन वर्कर्स हैं जो कि मिसिंग हो गए, इवेंचुअली मिल गए। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसीज ने उनको अबडक्ट किया था, लेकिन पाकिस्तानी अथॉरिटी कह रही है, पाकिस्तानी अथॉरिटी कह रही है नहीं, पाकिस्तान सिक्योरिटी एजेंसीज का इससे कोई लेना देना नहीं है, रादर जो आपके इंडियन वर्कर्स हैं उनको अक्यूज किया गया है हिट एंड रन केसेस में, इसीलिए उनकी इस तरह से बात हुई है। ठीक है, तो इसमें कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है, इसको समझने के लिए ना you will have to understand कि what actually triggered this, why such a stand, right, क्या सच में ऐसा हुआ था। तो when I look at certain papers, I was trying to Google about it and what I could find out कि ये इंसिडेंट कब हुआ। सबसे पहले क्या हुआ, अगर मैं सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स में देखूँ तो इंडिया ने दो एम्प्लॉयज़ को जो कि पाकिस्तान हाई कमीशन थे उनको एक्सपेल कर दिया कि भाई आप तो एस्पियोनाज कर रहे हो, आप तो स्पाई हो। उसके पंद्रह दिन बाद इंडिया के जो ये दो लोग हैं ये मिसिंग हो गए। लेकिन क्या इसके बारे में कोई लीगली बात हुई, क्या अभी तक ऐसी कोई बात है कि हाँ ऐसा ही हुआ है? These is these are all contemplations कि ऐसा हो सकता है, अक्यूज्ड हैं, उन्हें ऐसा लगता है, लेकिन क्या इसके बारे में कोई लीगली बात हुई है? So you really don't know what actually triggered the incident as of now, right. तो कभी भी आप एग्जाम में मेंशन करो तो ऐसी चीज़ें मेंशन नहीं करनी जब तक आपके पास लीगल बैकिंग ना हो। अब अगर हम लीगल बैकिंग की बात करें तो कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। ठीक है, सिंपल है, देखते हैं। सबसे पहले तो आपके दिमाग में पता है क्या आना चाहिए था, मैंने पाकिस्तान या इंडिया हाई कमीशन की क्यों बात की, मैंने एम्बेसी क्यों नहीं कहा? तो इसका आंसर क्या है, जितनी भी कॉमनवेल्थ कंट्रीज है, कॉमनवेल्थ कंट्रीज कौन सी हैं जो कभी ब्रिटिशर्स के अंडर थी, जो ब्रिटिश डोमिनियन का पार्ट थी, उन कंट्रीज के लिए आज भी एम्बेसीज को हाई कमीशन कहा जाता है। अब यहाँ पे आपको डाउट आना चाहिए कि इंडिया अब तो कॉमनवेल्थ कंट्री नहीं है, अब तो ब्रिटिश डोमिनियन है, वाई सो?
See, you'll have to understand कि अगर इंडिया ऑनररी किसी की मेंबरशिप ले रही है, किसी की मेंबरशिप के लिए हाँ कर रही है, वो भी तो इंडिया का अपना डिसीजन है। इंडिया की सॉवरन पावर है कि वो इंटरनल डिसीजंस भी ले, एक्सटर्नल डिसीजंस भी ले। तो जब इसकी मेंबरशिप ली गई तो पंडित नेहरू जी ने भी यही कहा कि हम अपनी विल से इसकी मेंबरशिप ले रहे हैं, it doesn't mean that we are under the queen या हम उनके अंडर आते हैं, it is just a membership जो हमने उनको ऑनर करने के लिए ली है। तो ये चीज़ समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ऑल्सो अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे लॉज हैं जो डिप्लोमेट्स पे एप्लीकेबल है। तो जो वियना कन्वेंशन है और डिप्लोमेटिक रिलेशंस, ये, अ, इन पे एप्लीकेबल है। किसके द्वारा दिया गया है? By international law commission. अब ध्यान देना, जितने भी ये डिप्लोमेट्स हैं, एम्बेसीज में लोग हैं, ये कुछ आर्टिकल से, कुछ लॉज से बंधे हुए हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में अगर हम बात करें, अभी तक जो चीज़ सामने आई है, दो पर्टिकुलर आर्टिकल्स की बात होगी। सिंपल है कि एक लॉ में, एक स्टैट्यूट में बहुत सारे आर्टिकल्स हो सकते हैं, but you will always have to get into the articles जो कि इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे दो आर्टिकल्स की फिलहाल बात है, इवेंचुअली अगर आगे कुछ निकल के आए तो we'll have to see accordingly. दो आर्टिकल्स क्या कहते हैं? एक आर्टिकल कहता है कि अगर आपको ऐसी किसी एम्बेसी में या हाई कमीशन में जाना है, है ना, तो you will have to take the permission of the head of that commission, because ultimately मान लीजिए कि कोई पाकिस्तानी सिटीजन है, उसे इंडिया की हाई कमीशन जो <clears throat> एक तरह की एम्बेसी है जो कि पाकिस्तान में है, वहाँ जाना है, they will have to take the permission of the head. Also एक पर्टिकुलर आर्टिकल 22 जो बताता है कि जितने भी लोग उस हाई कमीशन में काम करते हैं, वो उनकी फैमिली, उनको कुछ इम्यूनिटीज़ मिली हुई हैं, क्या उन पे केसेस लग सकते हैं, किस तरह के केसेस लग सकते हैं, किस तरह के केसेस नहीं लग सकते, वो ये सारी चीज़ें डिफाइंड है और इनके अकॉर्डिंगली आगे अब चीज़ें होंगी। दो ऑप्शनल प्रोटोकॉल्स हैं जो इससे एसोसिएटेड हैं। क्या प्रोटोकॉल्स हैं? पहली चीज़ कहती है कि जितने भी उस एम्बेसी से रिलेटेड लोग या उनकी फैमिली है वो उस पर्टिकुलर कंट्री की मेंबरशिप या sorry citizenship rather to be very precise नहीं लेंगे। और दूसरी चीज़ क्या बोलती है कि अगर इन, इस पर्टिकुलर वियना कन्वेंशन को इंटरप्रेट करने में कोई भी दिक्कत आए तो आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास जाओगे, वो इसका समाधान करेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये दोनों ही चीज़ें ऑप्शनल है। सो यू माइट और माइट नॉट रेटिफाई। क्योंकि रैटिफिकेशन की बात हुई है, अगर आप यहाँ पे देखो, the ones in green are the states which have not, sorry which have ratified the convention and the ones in red are the ones which are not parties. इसका मतलब है सारी की सारी यूएन मेंबर स्टेट्स पार्टीज नहीं है। तो अगर आपको ऐसे भी ऑप्शंस आते हैं कि all UN members are parties, तब भी you should be able to analyse. Also यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जितने भी डिप्लोमेट्स हैं उनको एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट फॉलो करना पड़ता है बीइंग अ डिप्लोमेट। अगर वो फॉलो ना हो तो वो किसके अंडर आएगा, कोड ऑफ कॉन्डक्ट के अंडर आएगा। नाउ क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान, जे एंड के, इन सभी की बात होती है, तो कुछ चीज़ें हैं जो हमें सोचनी चाहिए थी, जो कि मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि अगर ऐसा मुद्दा है तो इसके पीछे क्या लीगल बैकग्राउंड है, ठीक है। अगर मान लीजिए मुद्दा है तो रिस्पॉन्सिबल कौन है रेजोल्यूशन के लिए? जैसा कि मैंने बताया ऑप्शनल है कि अगर इंटरप्रिटेशन में दिक्कत आए तो आप आईसीजे के पास जाएंगे, लेकिन बाकी भी तो मुद्दे, हु विल रिजॉल्व इट। तो अगेन क्या सेम बॉडी रिजॉल्व करेगी? तो ध्यान देना, अगर आपको इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में पता है तो आपको पता होगा वहां पे अगर मुद्दे हैं तो वर्ल्ड बैंक रिजॉल्व कर रहा है। इंडिया के यूजुअल मुद्दे पाकिस्तान के साथ ओनली वाया बायलेटरल रिलेशंस हो रहे हैं। इसका मतलब है कि it depends on the matter as well, right. तो हमेशा ही मैटर टू मैटर चीज़ें वेरी करेंगे। उसके बाद कि क्या आपको कुछ और ऐसे एग्जाम्पल्स याद आ रहे हैं जहाँ वियना कन्वेंशन यूज हुआ है? जो कुलभूषण जी का केस चला था, क्या आपको उसके बारे में कुछ याद है? क्या वहाँ इसकी बात हुई थी? You will have to go back and check. Now what can India do, है ना, दो चार इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं that I want to discuss here, ठीक है। सबसे पहली चीज़ कि इंडिया कैसा स्टैंड ले, क्या इंडिया वॉर कर ले या डोकलाम जैसा कोई स्टैंड ले या कोई सैंक्शंस लगा दे। So there are different ways of retaliation. कैसे? For example you can always talk about a war if necessary, ठीक है, पर वहाँ पे बहुत सारी दिक्कतें हैं that you know about. Now अगर हम डोकलाम जैसा कोई स्टैंड लेते हैं, again it's a very aggressive stand, सही है या नहीं है, irrespective of that you will have to at least consider कि क्यों ऐसा डिसीजन लिया गया। नाउ कुछ और तरह के सैंक्शंस भी होते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक सैंक्शंस, कि मान लीजिए कोई पाकिस्तान का सामान यदि इंडिया में आ रहा है उसमें ज़्यादा ड्यूटी लगाई जाए। नो व्हाट विल हैपन जब ज़्यादा ड्यूटी लगेगी, ड्यूटी लगेगी तो वो चीज़ें महंगी हो जाएंगी, हम नहीं खरीदेंगे। अकॉर्डिंगली कितनी जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के दोनों पार्ट हैं, राइट, वहां पे मुद्दे उठाए जा सकते हैं। जैसे कि सार्क सैटेलाइट के समय क्या हुआ कि पाकिस्तान ने उस चीज़ को हाँ नहीं किया, उससे एसोसिएट नहीं हुआ, तो क्या इंडिया आगे नहीं बढ़ा? क्या वो सैटेलाइट नहीं है? उसका नाम बदल दिया गया साउथ एशिया सैटेलाइट। तो आप समझ रहे हो कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में भी ये मुद्दे उठाए जा सकते हैं और वहाँ पे भी इनके सोल्यूशंस निकाले जा सकते हैं। नॉट एग्जैक्ट सोल्यूशंस, बट आप अपने सैंक्शंस तो डेफिनेटली लगा सकते हैं, आप अपने मुद्दे ज़रूर डिस्कस कर सकते हैं। रेजोल्यूशन हो ना हो, that is a second step. सबसे पहला स्टेप है कि मुद्दे को वहां पे बताना। अब मान लीजिए वॉर हो जाए या मान लीजिए कोई एंक्लेव्स हम यहाँ से वहां कर दे, कोई रीजन कर दे, what happens to the people over there? जैसा कि मैंने इंडिया चाइना में कल डिस्कस किया, व्हाट विल हैपन, क्या ये लोग रेफ्यूजीज होंगे या सिटीजन्स होंगे? इस पे बहुत बड़ा क्वेश्चन है। And one very important thing कि आफ्सपा पे बहुत ज़्यादा न्यूज़ रहती है जम्मू एंड कश्मीर में, तो ये जो आफ्सपा के मुद्दे ये क्या है, क्यों है, क्या सही है क्या गलत है ना, रादर देन ये देखना कि क्या सही है क्या गलत है, you will have to understand the मुद्दा। Now what does the मुद्दा से? मुद्दा ये कह रहा है कि वहाँ पे आफ्सपा बहुत समय तक थी, वहाँ की आम जनता कहती है बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट वायलेशंस है, और वहाँ की आर्मी कहती है कि वहाँ के सिचुएशंस ऐसी हैं कि उन्हें टफ कदम उठाने पड़ते हैं। पर सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है? सुप्रीम कोर्ट कह रहा है अगर आफ्सपा जो है इतने समय थे वहाँ थी तो क्या आज तक उन मुद्दों का रेजोल्यूशन नहीं हुआ? Why for so long, why there was no resolution, right? तो यहाँ बहुत सिंपल से सोचने वाली बात है कि अगर कहीं पे कोई फोर्स डिप्लॉय हुई है, मुद्दे डेफिनेटली रहे होंगे, लेकिन क्या वो समय पे रिजॉल्व हुए नहीं हुए, ये सोचने वाली बात है।
ऑल्सो जे एंड के को यूटी बना दिया गया है। If it's a good decision और बैड डिसीजन, इट्स एब्सोल्युटली सेकेंडरी चीज़। लेकिन क्या आपने इस चीज़ को नोटिस किया कि anything which comes under state, उसकी मुद्दों की पूरी की पूरी जो स्कीम्स है, फंडिंग कौन करता है? सेंटर करता है। इसका मतलब है कि जितनी ये कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेट है वो अब किसने अपने अंडर ले ली है? सेंटर ने, राइट। सो फंडिंग कौन करेगा? सेंटर करेगा स्कीम्स को, और उनकी इंपॉर्टेंस ही बढ़ी है उन चीज़ों की, राइट, क्योंकि अब वो जो मुद्दे हैं वो डायरेक्टली सेंटर एड्रेस करेगा। तो इसको भी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या कभी कोई फाइनल सोल्यूशन निकलेगा इस मुद्दे का? देखो जो सिंपल है कि जितने भी आईआर के मुद्दे हैं दे चेंज। जैसे कि कल हमने कुछ पॉजिटिव डिस्कस किया, आज आपने देखा कि चाइनीज सोल्जर्स के साथ क्या हुआ। तो they they always be ever evolving things, variables होंगे एंड अकॉर्डिंगली ही चेंजेस होंगे, ठीक है। तो आई होप आपने कुछ नई चीज़ें सोची, राइट। तो अब हम अपनी सेकंड न्यूज़ पे आते हैं। कोविड टेस्ट की बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। आईसीएमआर ने बोला भाई आपको कोई पर्टिकुलर एंटीबॉडी जो है टेस्ट रहते हैं, एंटीजन बेस्ड टेस्ट है, तो इन टेस्ट को आपको करना है। और उन्होंने बोला कि बहुत सारे इन्फेक्शन हैं जो एसिम्टोमेटिक है, तो कुछ टर्म्स हैं उनसे पहले आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। हम ना बहुत रैंडमली यूज़ कर देते हैं, कोविड एक एपिडेमिक है, पैंडमिक है, इन सभी की डेफिनेशंस अलग हैं। So you will have to go back and check कि इन चारों में ये चार डेफिनेशंस क्या क्या हैं और इंडिया में हम कौन सी स्टेज पे हैं। So let's not use them randomly. The moment you use it randomly आपके मार्क्स डिडक्ट हो सकते हैं। अकॉर्डिंगली कौन से पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है? वायरस का नाम, बहुत ज़्यादा लोगों को वायरस का एग्जैक्ट नाम ही नहीं पता। अब एक सिम्टोमेटिक ट्रांजिशन होता है, एक एसिम्टोमेटिक ट्रांजिशन होता है। द मोमेंट यू से कि कोई अफेक्टेड है, कि उसमें सिम्टम्स मिले हैं, दैट इज सिम्टोमेटिक ट्रांजैक्शन, कि उनमें सिम्टम्स मिले हैं। लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जिनमें सिम्टम्स ही नहीं मिलते, राइट, इसलिए हम बता ही नहीं पाते कि उन्हें कोविड है नहीं, वो आम जिंदगी जी रहे हैं, उन्हें कोई दिक्कत आ ही नहीं रही। ऐसों को लोगों को एसिम्टोमेटिक कहा जाता है। और ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें ये वायरस से <clears throat> ग्रस्त हैं लेकिन उन्हें कोई सिम्टम्स नहीं आ रहे और वो एक नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं। सो एसिम्टोमेटिक का भी आपको मतलब पता होना चाहिए, ठीक है। दो तरह के टेस्ट हैं जो इससे एसोसिएटेड हैं, <clears throat> एक है आपका एंटीबॉडी टेस्ट, एक है आरटीपीसीआर टेस्ट। पहले टेस्ट में क्या होता है, आपकी बॉडी में चेक किया जाता है कि क्या कोरोना वायरस से लड़ने के लिए एंटीबॉडीज हैं, क्योंकि एंटीबॉडीज कब आएंगी? जब कोई फॉरेन वायरस आपकी बॉडी में आएगा। बॉडी की टेंडेंसी है भाई मुझे तो बचाना है, मैं तो एंटीबॉडी रिलीज करूंगा। तो इसका मतलब है अगर आपने कोरोना आपके अंदर आया तो आपकी बॉडी में एंटीबॉडी होनी चाहिए। इसका मतलब है जैसे ही मैंने वो एंटीबॉडी टेस्ट की मुझे पता लग जाना चाहिए। लेकिन इसका एक फ्लॉ है, व्हाट इफ टेस्ट पहले हो गया और बॉडी ने तब तक एंटीबॉडी जनरेट करनी शुरू नहीं की थी, then what? Similarly RTPCR test है। आरटीपीसीआर टेस्ट क्या होता है? ये डीएनए चेक करने के लिए होता है।
तो जो ये कोरोना वायरस है ना, ये एक आरएनए वायरस है। तो होता क्या है इसमें, आरएनए को कोरोना वायरस के डीएनए में बदला जाता है और देखा जाता है कि क्या आपकी बॉडी में कोरोना वायरस का डीएनए पाया जा रहा है। अगर पाया जा रहा है तो कहा जाता है कि आप इस बीमारी से ग्रस्त हैं। लेकिन यहाँ पर भी एक दिक्कत है। अब इसमें आपके मुंह से ना स्वैब लिया जाता है, गले से, to be very precise. What if उस, उस पर्टिकुलर जगह से जहां से ये लिया जा रहा है, व्हाट इफ वहां पे कोरोना वायरस का आरएनए था ही नहीं, देन व्हाट? तो इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि test positive negative positive negative आते रहते हैं। ठीक है, दो तीन और चीज़ें कि एक सेकेंड वेव बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है कि सेकेंड वेव का मतलब क्या है, पहली बार कोरोना वायरस आया, everything was fine, suddenly second wave की बात हो गई जैसे कि न्यूजीलैंड में हो रही है। पहली चीज़, सेकेंड वेव कोई साइंटिफिक टर्म नहीं है, बट ये स्टेजेस को कहा जा रहा है कि पहली बार खत्म होने के बाद जब दूसरी बार हो उसे सेकेंड वेव कहा जाए। एंड मैम वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो मैंने आपको कल भी बताई थी कि इसका कंपैरिजन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सार्स भी तो वायरस था, क्या उसकी सेकेंड वेव आई? नहीं आई, लेकिन कोविड की बात हो रही है। रादर सार्स जो था उस समय पे वो ज़्यादा डेंजरस था। क्यों? क्योंकि इसका फैलने का तरीका डिफरेंट है। कोविड जो है वो इजीली फैल रहा है, सार्स में क्या होता है, विक्टिम एब्सोल्युटली इनएक्टिव हो जाता है तो वो आगे जा ही नहीं पाता, तो फैलने की टेंडेंसी भी कम हो जाती है, कंटेन करना भी ईजी हो जाता है। इसीलिए हमेशा इन सभी छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। ठीक है जी, चलिए, इ-, अ, जो इंडियन गैस एक्सचेंज है, राइट, पहली बार यहाँ पे गैस की ट्रेडिंग की बात हुई है। ठीक है, तो एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की बात है कि वहां पे गैस की ट्रेडिंग होगी। अब वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, जैसे ही गैस की बात आई ना, एग्जाम में हमें सवाल आ जाते हैं सीएनजी एलएनजी पे। हम ये नहीं सोचते कि सीएनजी एलएनजी भी तो नेचुरल गैस से एसोसिएटेड है, रादर ये इररिस्पेक्टिव ऑफ इनकी एप्लीकेशंस क्या है, यूजुअली क्या किया जाता है, नेचुरल गैस को ऐसे कैसे ट्रांसपोर्ट नहीं किया जाता, उसे कंप्रेस करके किया जाता है सो दैट और ज़्यादा नेचुरल गैस और ईजिली ट्रांसपोर्ट हो जाए, राइट, इसीलिए उसे दूसरी फॉर्म में करते हैं। रादर जब इसको यूज़ करने की बारी आती है, कई बार इसे रिगैस किया जाता है। रिगैसिंग क्या होता है कि, अ, दोबारा से उसको नेचुरल गैस की फॉर्म में बदलना फ्रॉम दीज फॉर्म्स। ठीक है, तो यहाँ पे जिस नेचुरल गैस की बात हो रही है इसको रिगैस किया जाता है पहले। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब क्योंकि ट्रेडिंग की बात हो रही है तो ध्यान रखना ऑन द स्पॉट ट्रेडिंग भी है और फॉरवर्ड मार्केट की भी बात है, फ्यूचर्स की बात नहीं है यहाँ पे। एज इन कि उस समय भी आप ट्रेड कर सकते हो और एक फ्यूचर डेट के लिए भी आप डिसाइड कर सकते हो कि इस पर्टिकुलर डेट पे इतना नेचुरल गैस मुझे इतने पैसों में चाहिए। इकोनॉमी का वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। लेकिन यहाँ पे ध्यान देना, क्या हर तरह की नेचुरल गैस ट्रेड हो रही है? ध्यान देना, डोमेस्टिकली प्रोड्यूस नेचुरल गैस की ट्रेडिंग नहीं है, सिर्फ इंपोर्टेड की ट्रेडिंग है। क्यों? क्योंकि जो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड है उसका प्राइस ऑलरेडी एक बॉडी डिसाइड कर रही है, जो इंपोर्टेड है that depends upon the demand and supply, इसलिए उसकी ट्रेडिंग की बात हो रही है। और जैसा कि मैं कह रही थी, रीगैसिफाइड जो है ये होती है क्योंकि बाहर से आ रही, इंपोर्ट हो रही है, नेचुरल गैस की फॉर्म में आ नहीं सकती, कंप्रेस्ड फॉर्म में आती है। ठीक है, अगेन जैसे मैंने बताया in what form Again trading across all hubs, जैसे कि मान लो 10 जगह आप इसको स्टोर कर रहे हो इंपोर्ट को, क्या उन 10 की 10 जगह पर ट्रेडिंग हो रही है? नहीं, तीन पर्टिकुलर जगह हैं जहां पर ये ट्रेडिंग हो रही है। जस्ट गो बैक, तीन पर्टिकुलर जगह हैं रादर जहां की नेचुरल गैस की ट्रेडिंग हो रही है उन स्टोरेजेस की। You go back and check out कौन सी तीन। Also market driven pricing mechanism की बात क्यों है? जैसा मैंने आपको बताया इंपोर्टेड वाले जो जितना भी नेचुरल गैस है वो डिमांड सप्लाई पे एसोसिएटेड है, लेकिन डोमेस्टिक के साथ ऐसा नहीं किया जा सकता क्योंकि बॉडी डिसाइड कर रही है। इसका मतलब है अगर डोमेस्टिक, अ, जो लोग प्रोड्यूशन, प्रोडक्शन की बात करें उनको अपना प्राइस डिटर्मिन कराना हो तो वो क्या करें, तो एक न्यू गैस पॉलिसी की बात है जिसमें इन बातों की डिस्कशन होगी। Eventually we'll have to see कि उसकी क्या बात हो रही है। ऑल्सो इसका एडवांटेज पता है क्या, शॉर्टर कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जल्दी, अ, एक मिडिल मैन नहीं रहेगा बीच में, अ, शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट्स भी होंगे, लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट्स भी होंगे, इससे क्या है पूरा मार्केट ही सेटअप हो जाएगा initially for imports and eventually someday maybe for the domestically produced natural gas as well. Now two important things, क्योंकि नेचुरल गैस की बात हो रही है, जितनी भी पाइपलाइंस हैं इंडिया एंड द वर्ल्ड की इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ में रहती हैं आईआर के पर्सपेक्टिव से आपको डेफिनेटली पता होनी चाहिए। Also I would like to talk about one misnomer. क्या मिसनॉर्मर? एक ना नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन न्यूज़ में बहुत है। A lot of you think this is actually a pipeline. No, ये एक बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए। तो कंफ्यूज नहीं होना, गलत नहीं समझना चीज़ को, ठीक है जी, समझ में आया? आई होप आपको इंटरकनेक्शन समझ में आ रहे हैं। ना रिसेंटली नासा ने एक लूनर ऑर्बिटर, अ, मिनी सैटेलाइट की मिनी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात की है। अगर आप इसको देखो तो NASA's gateway lunar orbiting outpost क्या है ये? नासा का एक आर्टेमिस प्रोग्राम है जो कहता है कि वो स्पेस में पहली वुमेन और सेकंड मैन को भेजना चाहते हैं, राइट। तो उन्होंने एक मिनी स्टेशन, स्पेस स्टेशन बनाया है जो कि मून के आसपास घूम रहा है, राइट। ये जो मिनी स्पेस स्टेशन है इसके बेसिक एजेंडा क्या है? यहाँ पे लैब्स हैं, एक्सपेरिमेंट्स हो सकते हैं, क्योंकि जनता वहाँ जाएगी, हैबिटेशन है, राइट। अगर आपने स्पेस से एसोसिएटेड मूवीज देखी हो, जो भी रोबोट्स हैं, रोवर्स हैं, स्पेस स्टेशन से कनेक्ट होते हैं, यही तो वहाँ चीज़ें होंगी। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जहाँ भी जाते हैं स्पेस में कम्युनिकेशन होनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Now you have to think, अगर कम्युनिकेशन हो रही है, ये सब पावर आ रही है, कहाँ से आ रही है? तो सोलर पावर्ड कम्युनिकेशन हब्स हैं। इस पूरे स्पेस स्टेशन को जो हैबिटेशन वाला पार्ट है that is called habitation and logistics outpost. तो बेसिक एजेंडा क्या है इनका, दो चीज़ें याद रखना। बहुत सारे आर्टिकल्स कहते हैं कि नासा के आर्टेमिस प्रोग्राम का एजेंडा है यूनिवर्स का अनऑब्स्ट्रक्टेड व्यू, कि यूनिवर्स को वो इजीली असेस कर सके। लेकिन अभी तक बस इतनी बात हुई है कि जो ये पर्टिकुलर प्रोग्राम है लूनर गेटवे का, इसका एजेंडा क्या है, पहले मून तक मिशंस भेजें, इवेंचुअली मार्स तक। तो इवेंच-, इनिशियली जैसे जैसे हमारे पास डेटा आता जाएगा हम इसके बारे में और बातें करेंगे, ठीक है। स्पेसक्राफ्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में जब आप बात करो कि कौन से पर्टिकुलर स्पेसक्राफ्ट की बात हो रही है। Also gateway versus international space station, in general इन दोनों में क्या फ़र्क है, बहुत सिंपल है। ये जो, अ, मिनी सैटेलाइट, अ, मून के आसपास घूम रही है, इसका नाम इन्होंने रख दिया गेटवे। और इन जनरल जो स्पेस में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है उसमें और इसमें क्या फ़र्क है, देखो बहुत सिंपल सा डिफरेंस है। सबसे पहले कंट्रीज का डिफरेंस है, कौन सी कंट्री किससे एसोसिएटेड है। So you go back and check out क्या इंडिया इससे एसोसिएटेड है। द मोमेंट यू सी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में you go as per the convenience है ना, कि जब आपका ऑर्बिट uh, में से समय आता है। लेकिन गेटवे को इस तरह बनाया गया है फिलहाल के लिए कि हर साल इसमें लोग डेफिनेटली जाएं जो कि इन मिशन से एसोसिएटेड हैं। तो इनका काम डेफिनेटली एक है, लेकिन एप्लीकेशंस में फिलहाल कुछ डिफरेंसेस हैं and eventually as we get more data you should check that out. Also जैसा कि मैंने बोला, क्या इंडिया इसका पार्टनर है और जो जो कंट्रीज पार्टनर है उनकी स्पेस एजेंसी का नाम क्या आपको पता है ना, जैसे जाक्सा फॉर जापान, ठीक है, नासा फॉर यूएस, तो इनका भी आपको पता होना जरूरी है। नेक्स्ट चीज, I want to compare India spacecraft and any other space program. Let's say कि नासा, इस नासा का स्पेस प्रोग्राम सुपीरियर ना। एक मिसनॉर्मर क्या है कि नासा तो फॉर एवर से ये प्रोग्राम चला रहा है, नहीं, जहां नासा फिफ्टीज की बात कर रहा है, इंडियन स्पेस प्रोग्राम सिक्सटीज की शुरुआत से बात कर रहा है। ना you will have to understand to compare, चीज़ें कंपेरेबल होनी चाहिए। लेट्स से कि उन, क्या उनके पास बजट ज़्यादा है हमसे, क्या उनके पास रिसोर्सेज ज़्यादा है, क्या उनकी एसोसिएशन बाकी कंट्रीज से हमसे ज़्यादा है, राइट। इन पे कंपैरिजन्स करना ज़रूरी है। लेकिन हमें ये चीज़ नहीं भूलनी है कि जैसे जैसे हम एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं, जब भी आप न्यूज़ पढ़ते हो तो आप पढ़ते हो इंडिया पहली पांच कंट्रीज़ में हो गया जिनके पास सो एंड सो टेक्नोलॉजी है, सो एंड सो सैटेलाइट्स है। इसका मतलब है इंडिया की ग्रोथ भी एक्सपोनेंशियली हाई है इररिस्पेक्टिव ऑफ उनके पास जो भी रिसोर्सेज है, ठीक है। तो ये चीज़ समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगेन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात है कि एक ग्लोबल पार्टनरशिप है, उसको इंडिया ने ज्वाइन किया है। देखो यहाँ पे ना दो चार चीज़ें that I want to talk about, कुछ टर्म्स हैं, ठीक है। एक तो जो यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेसिकली क्या है, बहुत सिंपल है कि कंप्यूटर्स में पहले क्या हो रहा था, आप इनपुट डालते थे, अब अकॉर्डिंगली आउटपुट आता था। अब आप क्या कह रहे हो, जैसे ह्यूमंस अपने आप सोच सकते हैं, कंप्यूटर्स को भी ऐसा टेक्नोलॉजी दी जाए कि ये अपने आप सोचना ह्यूमंस की तरह शुरू करें। टेक्नोलॉजी क्या है that doesn't matter as of now, आपको बस टर्म्स पता होने चाहिए। तो आजकल क्या है कि एआई विद ह्यूमन टच की बहुत ज़्यादा बात है। फॉर एग्जाम्पल नेटफ्लिक्स की बात करते हैं, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम है ना, यू वॉच सम सीरीज, ठीक है, आप ह्यूमन टच देते हो, डेटा करते हो एंड आगे एनालिसिस होना शुरू हो जाता है। कैसे? देखो मान लो कि आपने कोई सीरीज देखी क्राइम से एसोसिएटेड, तो इवेंचुअली क्या होगा ना, बाकी भी क्राइम वाली सीरीज आ जाएंगी, लेकिन और भी तो तरह की सीरीज आ जाती हैं। इसका मतलब है कुछ तो उन्होंने ऑलरेडी स्टेप्स डिसाइड कर रखे हैं कि अगर आपने इस तरह की सीरीज देखी तो बाकी भी आपको रिकमेंड सेम करेंगे, लेकिन कुछ मशीन अपने आप समझना शुरू कर देती है कुछ किस तरह क्या, that is something we are not bothered about, ठीक है। बस आप मैकेनिज्म समझो कि कुछ मशीन भी अपने आप लर्न करना शुरू करती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगाती है और आपको क्या पसंद आ सकता है।
तो जो तो ऑलरेडी डिसाइडेड है वो एल्गोरिदम के अंदर आ जाता है। तो एल्गोरिदम क्या हुई? स्टेप्स ऑफ इंस्ट्रक्शंस। लेकिन जो पार्ट मशीन अपने आप असेस कर रही है वो किसके अंडर आता है? मशीन लर्निंग के अंडर। तो मशीन अपने आप लर्न कर रही है। एक बिग डेटा बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है कि बहुत डेटा है, किस तरह से एनालिसिस हो रहा है। देखो सिंपल है, I I tell you how Netflix analysis, ठीक है, सिंपल शब्दों में समझते हैं। आपने कोई सीरीज देखी, एक सीरीज आपने दस दिन में देखी, एक सीरीज आपने एक ही दिन में देख ली। यही डेटा वो बाकी लोगों का भी देखते हैं। मान लो सो एंड सो सीरीज के बारे में कभी न्यूज़ में आता है, ये सीरीज बहुत पॉपुलर है, क्या आपसे पूछने आए वो लोग? नहीं ना। लेकिन उन्हें कैसे पता? बिकॉज बहुत सारे लोगों का इस तरह का डेटा उन्होंने देखा कि अगर आपने सीरीज जल्दी देखी तो आपको पसंद आई, लेट देख रहा है तो नहीं पसंद आ रही। तो इस तरह से डेटा एनालिसिस होता है, मशीन लर्निंग होती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात होती है एंड डेटा आगे आता है। तो आई होप आपको चीज़ समझ में आई है। Now why is India joining such groups? क्या इंडिया वे बिहाइंड है? Now before you say that, it is very important to assess your knowledge कि क्या आपको पता है कि इंडिया एआई में क्या कर रहा है? क्या आपको पता है कि एक नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल की बात है? सो माय पॉइंट इज कि first of all you will have to know all the facts before saying all these things. So yes, India might be running behind in terms of resources. Yes, अगर इंडिया के पास रिसोर्सेज हो, इंडिया भी आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। एंड द फर्स्ट स्टेप इज उन सभी सही ग्रुप्स को ज्वाइन करना जहां से इंडिया को इसके बारे में नॉलेज मिल सकती है, जिसकी वजह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ग्रुप ज्वाइन किया गया है। ना just the same way Sleepy Classes is the channel जहां पे आपको वो सारे गैप्स, जो इन्फॉर्मेशन डेफिसिट्स है, जो इंटरलिंकिंग्स है, उनके बारे में आपको पता लगेगा and you will get your desired results. ठीक है जी, चलिए that was all for today दोस्तों। ओके दोस्तों, बाय बाय।